कपाला मैदान का कुछ इस तरह से सजावट है दोस्तों जय मातादी आप सभी को नवरात्री की घेर सारी सुभकामना है दोस्तों मैं हुलाज जी और आप सभी को स्वागत करते हूं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज हम लोग घुमने वाले हैं दिपका दुर्गा पंडाल तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुवात करते हैं लोग जा रहे हैं दुर्गा पुजा पंडाल देखने दिपका का अब देशक्ते हैं सजावट कैसा है अब यह हमें गेट अब इपका कपाला मैदान का इस तरह से सजावट है लाइटिंग का तो आज नवरात्री का तिसरा दिन है और हम लोग देखने आए हैं यहां का दुर्गा पंडाल और आपको इस वीडियो के माध्यम सभी मैं देखा रहा हूं कि कैसा है यहां का दुर्गा पंडाल तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आगे की तरफ पंडाल की तरफ देखने के लिए अब को रोना के चलते थोड़ा सांथ सांथ है एरिया उतना मेला नहीं लग पाया है तरह निकाब को दर्सन करवाते हैं रहा है यह बढ़ते हैं है भल्का मेली के तरह सांथ है खी एडिया ज़ कईक तरह बश्स दो हैं कर दो जड़ एंप उड़ा कर दो यहां को जड़ा है तो जड़ जड़ें टुर्द बढ़ा सांथ है वजय अरती हूँ जब कि अजय को बाद कि अजय को दुर्गापुजा का रावना खी कुछ और है बहुत अच्छा परव है बहुत अच्छा तेवार है दुर्गापुजा का बहुत थीर हम लोग एंज्जॉय करते हैं जय मातादी अच्छा पाली का दीपका का दुर्गापंडाल कमेन गेठा है देखें क्या कुप्सूरत लग रही है और चलते अंदर की तरफ इस अच्छा परवार अच्छा परवार कॉप देश्टा का है और यादो थारे है दिपका नगर पानिका कब दुर्गापंडाल अच्छा परवार करता बादो अधर बच्चों के लिए ये भी लगा हुआ फिसल पट्टी इस टॉल लगा हुआ है जिसमें आकर के आप इंजॉय कर सकते हैं इधर तो दोस्तों अभी आज तिसरा दिन्हें तो ज्यादा भीड़ भाड़ है नहीं और ये पंचमी के बाद में आपका भीड़ बहुत बढ़ेगा इधर तो आज हम खाली है इसलिए इधर दे ले रहे हैं तो ऐसा हम वीडियो नहीं बना पाते फिर भीड़ से बहुत भीड़ हो जाता ये वीडियो कैसी लगी अच्छी लगी हो लाइक किजे सेयर किजे सब्सक्राइब करिए तो दोस्तों मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में तब तक लिए दोस्तों जय हिंद